नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को आप पूरा देखें। बस वीडियो छोटा सा है लेकिन पूरा देख लीजिए आप इसको। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं आपकी सबसे बड़ी समस्या आजकल जो आपकी या मेरी सब हम सब की है, उस समस्या का समाधान। समस्या क्या है कि जहां कहीं पर भी आजकल हम ऐप यूज में लेते हैं या ऑनलाइन कोई भी नई website यूज में लेते हैं, हर जगह पर हमें यही कहा जाता है कि लॉगिन करें, sign up करें, sign up करें, sign up करें। जितने भी हम website या ऐप यूज में लेते हैं अधिकतर के अंदर यही होता है कि sign up करें। हम उन अधिकतर website को उसी दिन यूज लेते हैं और जब अच्छी नहीं लगती है तो हम उस website को बाद में कभी यूज तक नहीं लेते और हम sign up करके छोड़ देते हैं। sign up कौन से email से कर देते हैं? जो हमारा परमानेंट और जो हम email आईडी हमेशा यूज लेते हैं, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारी email आईडी होती है, उसके नाम से हम करके छोड़ देते हैं। जिससे क्या होता है, हमारी बहुत सारी इंफॉर्मेशन, कई बार तो मोबाइल नंबर वगैरह या फिर पर्सनल इंफॉर्मेशन खूब सारी चली जाती है, उसके ऊपर छोड़ देते हैं, भूल जाते हैं। तो ऐसी अननोन वेबसाइट्स के ऊपर या आ, आ, खूब सारी website के ऊपर आप अगर अपना email आईडी और ये नहीं दे करके रखना चाहते हैं, अपना नाम, पासवर्ड कुछ भी, तो आप क्या कर सकते हैं, टेम्परेरी email बना करके उनके ऊपर डाल सकते हैं। टेम्परेरी email को fake मेल भी कहा जाता है कि fake email आईडी बना करके उनके ऊपर आप यूज में ले सकते हैं। फायदा यह है कि मान लीजिए आप उन वेबसाइट्स का या उनके ऊपर कोई जो आप काम करें उसका टेस्ट लेना चाहते हैं, सिर्फ जस्ट ये जानना चाहते हैं कि क्या वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं है, लेकिन वो चीज़ आप नहीं जान सकते बिना आप email आईडी दिए हुए, वहां पर बिना sign up किए हुए। तो ये काम आप टेम्परेरी email बना करके sign up करके और जान सकते हैं। और बाद में अगर आपको लगे कि नहीं अब तो मुझे परमानेंट यूज में ले लिए, इसके न्यूज़ लेटर वगैरह चाहिए, इससे email भी आना चाहिए, तब जाकर के आप नई अपनी email आईडी बना सकते हैं टेस्ट करने के बाद में। और इसको एक दूसरे तरीके से भी यूज में ले सकते हैं। मान लीजिए कोई अननोन पर्सन है और उससे आपको कुछ लेना देना है, कुछ email भेजना है और उसको आप email नहीं देना चाहते, तो टेम्परेरी email के ऊपर email रिसीव कर सकते हैं, email भेज सकते हैं, फाइल रिसीव कर सकते हैं, फाइल भेज सकते हैं। ऐसा काम आप कर सकते हैं। इस तरह का email एड्रेस बनाने के लिए खूब सारी ऑनलाइन वेबसाइट्स भी है और आपको ऐप्स भी मिल जाएगी, उन ऐप्स से अपने मोबाइल के अंदर भी बना सकते हैं। देखिए किस तरह से करेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप Sanjay Kumar Swami YouTube channel को सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और पास के ही बेल आइकन को दबा करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि जो भी मैं नए वीडियो डालूंगा उनका अपडेट आपको तुरंत मिलता रहेगा और मेरे पुराने वीडियो से भी आप कनेक्टेड रहेंगे। तो देखिए शुरुआत करते हैं। गूगल के ऊपर आपको सिंपल सर्च करना है temp email, इस तरह से आप सर्च करेंगे और उसके बाद में आपको क्या करना है, जैसे किसी भी email एड्रेस वाली साइट के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपका email एड्रेस यहाँ पर तैयार ही मिलेगा। जैसे ये साइट है तो इसके ऊपर यहाँ पर ये email एड्रेस आपका है, तैयार ही मिलेगा यहाँ पर। और मैं बैक करके दूसरी साइट के ऊपर जाना चाहूँ तो मान लीजिए यहाँ पर इनमें से मैं इस साइट के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ temp मेल, और यहाँ पर देखिए डायरेक्ट आपका जो email एड्रेस है इस साइट के ऊपर रेडी मिलेगा। बस इस email एड्रेस को यहाँ से कॉपी करना है और यूज ले लेना है। जहां पर भी आप यूज लेना चाहते हैं वहां से जो वापस email आएगा वो यहीं पर आ जाएगा, यहाँ पर email आ जाएगा और उससे आप उस साइट को वेरीफाई कर सकते हैं। और आप किसी से email मंगवा रहे हैं, अपना कुछ मंगवा रहे हैं, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, वो रिसीव कर लेंगे email.
साथ ही ऐसी ऐप भी आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल के लिए और उससे भी टेम्परेरी email जनरेट करा सकते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। इससे क्या होगा, आप किसी भी साइट को पहले टेस्ट कर सकते हैं, उसके बाद में यूज ले सकते हैं। और किसी साइट के अगर sign up करने से कोई फीचर एक्टिव हो जाते हैं तो आप वो यूज में ले सकते हैं और आपकी जो इन्फॉर्मेशन है secure रहेगी, कहीं पर भी जाएगी नहीं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं एक बार फिर से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.